ये राज्य सरकार की चिट्ठी है, स्पेशल ब्रांच की चिट्ठी है, 2023 की चिट्ठी है। वो खुद कह रही है कि बांग्लादेशी घुसपैठिए आते हैं, मदरसा में पनाह लेते हैं, उनका आधार कार्ड बनता है, उनका जन्म प्रमाण पत्र बनता है, उनको यहाँ नागरिक बनाया जाता है, वोटर लिस्ट में नाम होते हैं। तो हम जो बातें कह रहे थे कि 9 परसेंट मुस्लिम आबादी थी उन्नीस सौ इक्यावन में, आज वो 24 परसेंट हो गई। पूरे देश में इसमें मुस्लिम जो है चार परसेंट बढ़ा, हमारे संथाल परगना में वो पंद्रह परसेंट बढ़ा। ये ग्यारह परसेंट बांग्लादेशी घुसपैठिया है। ये झारखंड की सरकार खुद इसको मान रही है। इसके बाद भी वोट बैंक की पॉलिटिक्स में आदिवासियों की संख्या घट जाए, आदिवासी मर जाएं, आदिवासी तुरहित हो जाए, इसके लिए ना कांग्रेस को मतलब है, ना झारखंड मुक्ति मोर्चा को मतलब है। और संथाल परगना एक ऐसे भयावह स्थिति में है कि जो ग्रेटर बांग्लादेश बनने की स्थिति है वो संथाल परगना से उसकी शुरुआत हो रही है। और इस पर जब तक कि एनआरसी लागू नहीं हो जाएगा, आदिवासियों का ज़मीन हम उनको वापस नहीं लौटा देंगे, और जब तक बांग्लादेशी घुसपैठियों को यहाँ खदेड़ कर नहीं भगा देंगे, भारतीय जनता पार्टी चैन से नहीं बैठेगी। ये चुनाव का मुद्दा नहीं है, ये राष्ट्रीय मुद्दा है और चुनाव और नहीं चुनाव, भारतीय जनता पार्टी इसके लिए संघर्ष करती रही।
इसका इम्पैक्ट सर विधानसभा चुनाव पर भी पड़ने वाला है।
निश्चित तौर पर पड़ता है ना। आज स्थिति ऐसी है कि पाकुड़ में कभी कोई हिंदू जो है एमएलए ही नहीं हो सकता। वैसे ही स्थिति साहबगंज की डेवलप हो गई है, वैसे ही स्थिति जामताड़ा की डेवलप हो गई है। तो जो सिचुएशन है, तीन चार विधानसभा तो मुझे दिखाई दे रहा है कि हिंदू, मतलब जिस जमाने में आप रानी ज्योतिर्मय आप समझिए कि हमेशा हिंदू वहाँ के एमएलए रहे, आज स्थिति यह है कि मुसलमान को छोड़कर कोई एमएलए नहीं हो सकता है। वही हाल साहबगंज की स्थिति है, वही हाल जामताड़ा की स्थिति है। तीन चार विधानसभा तो ऐसे हो ही गए हैं। महगामा की स्थिति वैसे ही है, मधुपुर की स्थिति वैसे ही है। वोट जो है 123 से 140 परसेंट जो है एक एक बूथ पर जो है मुसलमानों के ज़्यादा बढ़े हैं, और ये सभी बांग्लादेशी घुसपैठी है, बांग्लादेशी मुसलमान है। और बांग्लादेशी घुसपैठियों को ये देश हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई का है, लेकिन ये देश बांग्लादेशी मुसलमानों का नहीं है और उनको खदेड़ कर भगाए।